तो यहाँ पे देखिएगा जो निफ्टी बैंक है ना, निफ्टी बैंक में क्या हो रहा है वीकली में, क्या हमारे पास इंपॉर्टेंट लेवल्स है, तो 47,750 क्या ये इस लेवल्स के ऊपर मार्केट आकर के रुका तो है, लेकिन क्या मार्केट कंटिन्यूस में यहाँ से ऊपर जा पाएगा, 48,750 का लेवल यहाँ पे क्रॉस हो पाएगा या फिर नहीं हो पाएगा, वो हम देखने वाले हैं। लेकिन ये तो बड़ा लेवल है एंड काफ़ी बढ़िया सा मतलब 1000 पॉइंट्स की रैली हमें वहाँ पे देखने मिल सकती है। तो क्या ये रैली सच में वहाँ पे हमें देखने मिलेगी या फिर ये एक ट्रैप जोन हमारे लिए हो सकता है, उसके बारे में आप बात करेंगे। उसके साथ में यहाँ पे अगर आपने अभी तक हमारा फ्री वाला टेलीग्राम चैनल ज्वाइनिंग नहीं किया तो यहाँ पे आकर के आप डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हो। ये totally totally free to join है एंड इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Bank Nifty option trade Telegram पे जाओगे तो वहाँ से भी आप सीधे इसके अंदर ज्वाइनिंग कर सकते हो। और यहाँ पे जो एक इंपॉर्टेंट नेक्स्ट लेवल्स रहेगा ना, वो भी कहाँ पे रहेगी, देखिए अब जो है मार्केट का जो सेंटीमेंट है वो यहाँ पे थोड़ा बहुत ट्रैपिंग वाला सेंटीमेंट तो डेफिनेटली है, क्योंकि मार्केट ये वाले जोन में है। यहाँ पे देखिए ट्रैप जोन है, यहाँ पे भी ट्रैप किया था मार्केट ने, यहाँ पे भी ट्रैप किया था, यहाँ पे भी ट्रैप किया था, तो पूरा जोन का जोन ही ट्रैप है। मार्केट ये वाले जोन में ज़्यादा नहीं रुक पा रहे, ठीक है। ये देखिए ये जो जोन है ना, इसके अंदर मार्केट ज़्यादा नहीं रुक रहा है ये वाले जोन में। मतलब क्या हो रहा है कि ये वाले जोन के अंदर मार्केट फुल टू ट्रैप कर रहा है, ठीक है। ये जोन के ऊपर चल रहा है मार्केट, लेकिन ज़्यादा ऊपर नहीं जा पा रहा, वापस नीचे आ रहा है। उसके बाद यहाँ से भी ऊपर चल रहा है लेकिन ज़्यादा ऊपर नहीं आ रहा, वापस नीचे आ रहा है। यहाँ से भी नीचे आ रहा है, इस जोन से वापस ऊपर निकल रहा है। अब यहाँ पे क्या मार्केट ऊपर जाएगा या फिर मार्केट यहाँ से वापस नीचे आएगा इस जोन के अंदर, क्योंकि यह वाले जोन के अंदर मार्केट रुक नहीं पा रहा है। मतलब अगर मार्केट वापस यहाँ पे आता है तो एक और अपॉर्चुनिटी मिल सकती है हमें फिर बाइंग की अपॉर्चुनिटी, जो कि ऊपर की साइड में रहेगी एंड जो फिर बड़ा टारगेट 49,000 का हमें वहाँ पे देखने मिल सकता है अगर इस तरीके से मार्केट ने मोमेंटम दिया तो, ठीक है। और इसके साथ में क्या यहाँ पे हमारे डेली में कुछ नई चीज़ें हमें यहाँ पे देखने मिल रही है, तो डेफिनेटली यस, यहाँ पे भी मार्केट सेंटीमेंट काफ़ी ज़्यादा बुलिश हमें नज़र आ रहा है। मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर निकलने की कोशिश कर रहा है, तो कहीं ना कहीं मार्केट 250 से लेकर के 422 के टारगेट्स के लिए रेडी हो सकता है आने वाले टाइम में निफ्टी बैंक में। ओके, और अगर हम थोड़ा सा इसके डिटेल में जाने की कोशिश करें तो फिर मार्केट यहाँ पे क्या कर सकता, डिटेल में अगर हम जाने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पे एक रिवर्सल सेटअप हमें नजर आ रहा है। रिवर्सल सेटअप के अकॉर्डिंगली अगर मार्केट डाउनफॉल करता है 48,098 के लेवल से, तो फिर एक बड़े टारगेट 47,800 हमें वहाँ पे देखने मिल सकता है डाउन साइड में। ओके, तो ये रहेगा हमारे डाउन साइड के बात पे। लेकिन अगर कंटिन्यूस में ऊपर निकलना है तो मार्केट कहीं ना कहीं एक बार ये वाले जोन के आसपास आना चाहिए, मतलब 47,920 का। तो मतलब अगर धीरे धीरे यहाँ पे आता है एंड फिर यहाँ से अगर ऊपर निकलने की कोशिश करते हैं तो वापस यहाँ से नीचे आएगा एंड वापस अगर ऊपर निकलता है तो फिर काफ़ी तेज़ी से ये eight hundred and eight forty eight three twenty के टारगेट्स को हमें अचीव करते हुए वहाँ पे देख सकता है अगर उस तरीके से मार्केट चलता है तो। उसके साथ में जो quick entry quick exit levels रहेगी वो कौन से है वो तो मैंने आपको ऑलरेडी बता करके रखे हुए हैं प्रीवियस वीडियोस के अंदर, तो वो भी आप जा करके चेक कर लेना। उसके साथ में ये इंपॉर्टेंट चीज़ है 48,140 एंड 48,060, ये भी दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। यहाँ से भी market upper side move and एक डाउन साइड का मूव हमें आता हुआ दिख सकता है। ओके, अब upper side move and down side का मूव हमें कैसे देख मिल सकता है, किस तरीके से, तो जो इंपॉर्टेंट डाउन साइड के लेवल्स है वो आपको पता है। अभी एक अपर साइड का इंपॉर्टेंट लेवल है वो भी आपको पता है। अब जिस हिसाब से मार्केट जिस डायरेक्शन में जाने की कोशिश कर सकता है उस डायरेक्शन में हम ट्रेड लेने का प्लानिंग वहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। उस डायरेक्शन में अगर मार्केट जाने की कोशिश करता है तो, लेकिन अगर उसके अपोजिट में मार्केट जाने की कोशिश कर रहा है तो डेफिनेटली हम वो ट्रेड को अवॉइड कर देंगे, ठीक है। उसके साथ में जो हमारा Free Telegram चैनल है, अगर आपने उसमें ज्वाइन नहीं किया तो डेफिनेटली यहाँ पे आकर के ज्वाइन करिए Bank Nifty Option Trade, ठीक है। अब एक और चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट आ जाती है, अगर आप यहाँ पे देखते हो तो ये कौन सा चार्ट है, ये है हमारा निफ्टी का। अभी निफ्टी के चार्ट में क्या कन्फ्यूजन लेवल्स क्रिएट हो रहा है, तो निफ्टी के चार्ट में भी काफ़ी बढ़िया से कन्फ्यूजन लेवल्स क्रिएट हो चुका है। निफ्टी अगर 22,505 के ऊपर निकलने में कामयाब हो जाता है तो कहीं ना कहीं अपने पास जो इंपॉर्टेंट लेवल है 700 का, वो हमें टारगेट अचीव होते हुए दिख सकता है। तो ये अगर 505 वाला लेवल से यहाँ पे ब्रेकआउट होता है कंटिन्यूअस मोमेंट में, मतलब अगर थोड़ा बहुत नीचे आता है फिर यहाँ से ऊपर धीरे धीरे करने की कोशिश करता है, क्योंकि उसके लिए जो 677 का लेवल रहेगा एंड 630 का लेवल रहेगा, ये दो लेवल थोड़ा सा कंफ्यूजन वहाँ पे क्रिएट करेंगे, जिससे मार्केट वापस एक बार नीचे आने की कोशिश तो डेफिनेटली कर सकता है। इसलिए हमें क्या करना है, ये वाले दोनों लेवल्स के आसपास में थोड़ा सा अलर्ट रहना है। क्या करना है हमें, alert, A L E R T, alert रहना है। अलर्ट रह करके वहाँ पे हम काम करेंगे, क्योंकि अगर वहाँ से मार्केट नीचे आता है तो फिर कंटिन्यूसली तेज़ी से मार्केट नीचे जा सकता है। एंड ये है अपना निफ्टी 50। अब निफ्टी 50 में मार्केट अगर तेज़ी से नीचे आता है तो फिर वो काफ़ी फास्ट नीचे आएगा, एंड अगर वो ऊपर जाना चाहता है तो वो काफ़ी स्लो ऊपर जाएगा। ये चीज़ें बहुत सिंपल से। एंड अगर ये 653 से लेकर के 677 के बीच में डाउन साइड का प्लानिंग करता है या फिर डाउन साइड जाता है तो फिर हमें एक फास्ट मोमेंटम डाउन साइड में देखने वहाँ पे मिल सकती है निफ्टी 50 के अंदर, तो वो भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। डे के एनालिसिस में भी हम देखते हैं एंड किस तरीके से मार्केट सेंटीमेंट चल रहा है वो भी हम देखेंगे। क्विक ट्रेड के हिसाब से देखेंगे तो यहाँ से अपने पास इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा 22,425 का। अगर ये लेवल हमारा ब्रेकआउट होता है तो टारगेट अपना 322 का होगा, ठीक है। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, दोनों इंपॉर्टेंट टारगेट्स है अपने लिए, तो दोनों के ऊपर हमें फोकस रखना चाहिए। दोनों किस तरीके से अचीव होंगे वो भी हमें वहाँ पे देखना चाहिए, ठीक है। तो निफ्टी 50 में ये टारगेट्स कैसे अचीव होंगे निफ्टी 50 के अंदर, या एग्जिट कैसे किया जाएगा वो भी हमें ध्यान रखना चाहिए। अब इसी के साथ साथ यहाँ पे दो तीन चीज़ें और भी इम्पोर्टेंट है। दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट कैसे है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है वो देखो। मार्केट कंटिन्यूसली यहाँ पे नीचे आ रहा है एंड मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जा रहा है, तो यहाँ पे जो ट्रैप मोमेंटम होने वाला है ये जगह के अंदर, ये काफ़ी बढ़िया है। यहाँ से मार्केट ऊपर निकलते हैं तो लोग मार्केट ऊपर में ट्रेड मारेंगे, यहाँ से नीचे निकलते हैं तो मार्केट नीचे में ट्रेड मारेंगे। सिंपल चीज़ें हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। जो क्विक एंट्री है ना एंड जो क्विक एग्जिट रहेगा ना वो यहाँ पे आ जाएंगे, वो यहाँ पे अपना ट्रेड पंच करेंगे, वो यहाँ से बहुत तेज़ी से अपने ट्रेड को जो है होल्ड करेंगे, एग्जिट करेंगे, जो भी उन्हें करना चाहिए वो वो सब वहाँ पे करेंगे। रही ट्रैप मोमेंट की बातें, तो ट्रैप मोमेंट के लिए ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, मतलब कि ऊपर की साइड में ट्रेड कर रहे हैं मार्केट, नीचे की साइड में ट्रेड कर रहे हैं, वापस ऊपर ट्रेड कर रहे हैं, वापस नीचे ट्रेड कर रहे हैं। तो इस तरीके से मार्केट क्या कर रहा है, बोथ साइड यहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है। तो बोथ साइड अगर मार्केट यहाँ पे ट्रेड कर रहा है तो फिर हमें क्या करना चाहिए, क्या हमें इस पोजीशन से एग्जिट होना चाहिए या फिर इस पोजीशन को हमें होल्ड रखना चाहिए। देखिए इसकी सिंपल सी कुछ लॉजिक होती है, सिंपल सी कुछ फंडा होता है ट्रेड को एग्जिट करने का या फिर ट्रेड को होल्ड करने का। अगर आप यहाँ पे होल्ड करना चाहते हो तो आप भी उसे होल्ड कर सकते हो, एग्जिट करना चाहते हो तो आप उसे एग्जिट भी कर सकते हो, ठीक है। लेकिन कौन सी लेवल पे एग्जिट करना है, कौन सी लेवल पे आपको एंट्री प्लान करना है एंड किस हिसाब से आपको वीकली में एनालिसिस वहाँ पे देखना है एंड उसके हिसाब से आपको यहाँ पे वीकली के एग्जिट भी प्लान पता होना चाहिए एंड उसके साथ में जो डेली एनालिसिस होता है तो डेली एनालिसिस भी आपको समझना चाहिए। ये नहीं होता कि आप एक दिन के एनालिसिस से सब चीज़ें समझ जाओगे, बिल्कुल नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला। आपको प्रीवियस बहुत एनालिसिस देखने पड़ेगी, वो एनालिसिस से आपको सीखना पड़ेगा एंड वो सीखते सीखते आप आपको अगला एनालिसिस यहाँ पे समझ में आएगा, वो भी धीरे धीरे। एक झटके के अंदर आपको कोई भी चीज़ें समझ में नहीं आने वाली, कोई भी एनालिसिस आपको समझ में नहीं आने वाला। अगर आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हो तो चैनल को डेफिनेटली आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको समझ में आए ये कैसे काम करती है चीज़ें, किस तरीके से मार्केट सेंटीमेंट चलता है यहाँ पे, कौन से कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स है हमारे लिए, हर एक चीज़ आपको समझ में आ जाएगी जैसे जैसे आप मार्केट्स के अंदर रहोगे। मार्केट के अंदर आप ट्रेड करने का जो है कंटिन्यूस मोमेंट आप यहाँ पे शुरू रखोगे तब तक आपको ये समझ में आएगा। ओके, अंदर से एग्जिट करोगे तो मार्केट में आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, धीरे धीरे प्रैक्टिस से आपको समझ में आ जाएगा। तब तक आप हमारे ये जो फ्री वाला टेलीग्राम चैनल है इसके अंदर आकर के डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हो। ये totally totally free to join है, यहाँ पे कोई भी आकर के आसानी से ज्वाइनिंग कर सकता है।